hello guys तो कैसे हो आप सब? I hope कि आप सब अच्छे होंगे और अपने घर में सेफ़ होंगे। तो आज मैं आप सभी के साथ शेयर करने जा रही हूँ Winter Glowy makeup look. तो I hope कि आप सबको अच्छा लगेगा। लाइक विंटर सीजन में हम सब चाहते हैं मेकअप करना, बट हम लोग के स्किन ड्राई हो जाता है because of the weather. तो ये आप देख सकते हो कि मैंने एकदम आ, कितना ज़्यादा अच्छा ग्लोई मेकअप लुक किया है। तो अगर आपको ऐसे ही विंटर सीजन में ग्लोई मेकअप करना है तो वीडियो को एंड तक देखिए और फुल एंजॉय कीजिए। और हाँ, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और नोटिफिकेशन को ऑल कर दीजिए ताकि सबसे पहले मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचे। तब तक के लिए वीडियो को एंजॉय करिए।
तो गाइज़ यहाँ पे मैंने पहले से ही फेस वॉश कर लिया था because मुझे बहुत ही ज़्यादा ऑयली ऑयली फील हो रहा था। फिर मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ toner. Toner is must guys, आपको तब तक वेट करना है जब तक ये आपकी स्किन पे अच्छे से एब्जॉर्ब ना हो जाए। फिर मैं यहाँ पे यूज़ करने जा रही हूँ argan oil with gold dust. ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा एर्गन ऑयल है, इसमें गोल्ड डस्ट भी है। फिर मैं ड्रॉपर के हेल्प से अपने पूरे फेस पे इसको लगा लूँगी और then इसको मैं अच्छे से अपने फेस पे अपने फिंगर्स के हेल्प से ब्लेंड कर लूँगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कितना ज़्यादा ग्लोई ग्लोई लग रहा है मेरा फेस। उसके बाद यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ लिप बाम because अभी जैसे आप जानते हो विंटर सीज़न है और हमारे लिप्स बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाते हैं। तो मेरे लिप्स ड्राई होने की वजह से यहाँ पे मैं लिप्स को मॉइस्चराइज करने के लिए यूज़ कर रही हूँ लिप बाम। Then यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ गुड वाइब्स का पपाया जेल। आप चाहें तो प्राइमर यूज़ कर सकते हैं या फिर एलोवेरा जेल यूज़ कर सकते हैं, बट मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ पपाया जेल। ये बिल्कुल प्राइमर के काम भी आ सकता है, तो आप इजीली इसे यूज़ कर सकते हैं। मैं इसे ऐसे करके ले रही हूँ और फिर अपने पूरे फेस पे अपने फिंगर्स के हेल्प से कुछ इस तरीके से ब्लेंड करूँगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि मैं कितने ज़्यादा अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ। और गाइज़ ये जो लुक होने वाला है वो एकदम ग्लोई होने वाला है एंड सारे प्रोडक्ट के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि बहुत ही ज़्यादा सॉफ्टी सॉफ्टी स्किन लग रहा है और ग्लोई ग्लोई भी लग रहा है। Then उसके बाद यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ ग्लैम 21 का ऑयल कंट्रोल कंसीलर। तो मैं यहाँ पे फाउंडेशन नहीं यूज़ कर रही हूँ, मैं सिर्फ इसी कंसीलर स्टिक की हेल्प से अपना पूरा मेकअप करूँगी। यह है इन दी शेड ज़ीरो फोर। तो because मैं फाउंडेशन इसलिए नहीं यूज़ कर रही हूँ क्योंकि वो बहुत ज़्यादा ऑयली ऑयली लगेगा। जैसे कि आप जानते हो कि मैं पहले से ही सीरम वगैरह अप्लाई कर रही हूँ और अगर मैं वापस से ऑयली ऑयली कुछ अप्लाई की तो पूरे लुक का धज्जिया उड़ जाएगा। तो इसलिए मैं बस इस कंसीलर स्टिक को अपने पूरे फेस पे यूज़ कर रही हूँ एंड then blender के हेल्प से पूरे फेस पे ब्लेंड कर रही हूँ। आप चाहें तो कोई भी फाउंडेशन स्टिक यूज़ कर सकते हैं, बट नोट गाइज, आपको एकदम लिक्विड कंसिस्टेंसी का फाउंडेशन इस मेकअप लुक को क्रिएट करने के लिए बिल्कुल नहीं यूज़ करना है, वरना बहुत ही ज़्यादा ऑयली ऑयली फेस लगेगा। ये कंसीलर थोड़ा मैट है, इसलिए मैं इसे पूरे फेस पे अप्लाई कर रही हूँ। Then guys, आपने याद रखना है कि आपको अपने नेक पे भी फाउंडेशन या कंसीलर अप्लाई करना है, क्योंकि अगर आप नेक पे अप्लाई नहीं करोगे तो फेस और नेक में बहुत ही ज़्यादा डिफरेंस पता चलेगा। तो यहाँ पे मैं नेक पे कंसीलर अप्लाई करके ब्यूटी ब्लेंडर के हेल्प से ब्लेंड कर रही हूँ। तो आप भी आराम से ब्लेंड कर लीजिए, आपको ये मस्ट है गाइज, भूलिएगा नहीं। Then यहाँ पे मैं क्रिएट करने जा रही हूँ आई मेकअप लुक। तो मैं बहुत ही ज़्यादा सिंपल रखने वाली हूँ, लाइक मैं उतना हैवी नहीं रखूँगी। तो यहाँ पे मैं इन सब में से एक ट्रांजिशन शेड चूज़ करूँगी, लाइक एक लाइट शेड चूज़ करूँगी। तो यहाँ पे मैं जितना भी एक्स्ट्रा है उसे ऐसे झाड़ के ये अलग कर दे रही हूँ और फिर मैं हल्का हल्का अपने क्रीज पे ब्रश के हेल्प से इसको फैलाऊंगी। एकदम मैं लाइट लुक क्रिएट कर रही हूँ। तो आप देख सकते हो कि मैंने कितना ज़्यादा light eye shadow makeup create किया हुआ है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो। Then यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ स्विस ब्यूटी का ब्लैक आईब्राउ पेंसिल। मैं बहुत ही ज़्यादा लाइटली इसको अपने आईब्राउ पे अप्लाई कर रही हूँ because मुझे डार्क आईब्राउ बिल्कुल पसंद नहीं। मेरे पहले से ही डार्क आईब्राउ है तो मुझे ज़रूरत नहीं है। Then यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ नायका का रॉक द लाइन काजल। ये काजल मेरा पर्सनली फेवरेट है, तो मैं आप सबको रिकमेंड करूँगी कि ये काजल खरीदो भाई, स्मज प्रूफ है और लॉन्ग लास्टिंग है। Then काजल अप्लाई करने के बाद यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ नालियो का instant glow highlighter palette. Then मैं यहाँ पे ब्रश के हेल्प से इसका जो पहला शेड है उसे अपने नोज़ बोन पे अप्लाई करूँगी। लाइक जहाँ जहाँ आपको हाईलाइट करना है वहाँ अपनी मर्ज़ी से कर लीजिए। तो यहाँ पे मैं अपने नोज़ पे कर रही हूँ हाईलाइटर को अप्लाई। यहाँ पे मैं अभी अपने चिक बोन को करूँगी हाईलाइट। तो आपको अपने फेस पे जहाँ जहाँ हाईलाइट करना है आप कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पे मैं अपने कॉलर बोन पे भी हाईलाइट करूँगी because uh, मेरा कॉलर बोन मुझे अच्छा लगता है तो मैं हाईलाइट कर रही हूँ बस, क्योंकि अच्छा लगेगा, थोड़ा सा मतलब कैची लगेगा। फिर मैं यहाँ पे किस ब्यूटी का शेड नंबर फिफ्टीन यानी कि रेड वेलवेट शेड अप्लाई करूँगी। ये शेड हल्का सा डार्क है, आप अपने कोई भी फेवरेट लिपस्टिक अप्लाई कर सकते हैं, बट मैं यहाँ पे अप्लाई कर रही हूँ किस ब्यूटी का लिपस्टिक। ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा है और डार्क कलर है और स्पेशली मैट है। तो ये है हमारा फाइनल लुक एंड आप ज़रूर कमेंट करिएगा कि आपको ये लुक कैसा लगा। और विंटर में तो बहुत ही ज़्यादा स्पेशल है गाइज़, तो पसंद आए तो एक लाइक तो ज़रूर बनता है।